सो हेलो एवरीवन, तो इस प्रोडक्टिविटी की लेक्चर सीरीज़ में ये हम लोग का सेकंड लेक्चर या फिर सेकंड वीडियो रहने वाला है। और जैसे मैंने आपको बोला था ये दो वीडियोस आएंगे, बट एक्चुअल में दो नहीं, दो से ज़्यादा ही रहेंगे। और इसका रीज़न ये है कि मैं खुद प्रोक्रेस्टिनेट कर रहा था इस सीरीज़ को कंप्लीट करने के लिए, तो इसी वजह से मैंने इसको फर्दर जो सेकंड पार्ट था, क्योंकि काफ़ी बड़ा था इसलिए मैं प्रोक्रेस्टिनेट कर रहा था, तो उसको मैंने फर्दर जो है पार्ट्स में डिवाइड कर दिया कि भाई पार्ट्स में रहेगा तो मेरे लिए आसान रहेगा स्टार्ट करना। और इस पार्ट को मैंने स्मॉल रखा है ताकि मैं इस चीज़ को इनिशिएट कर सकूँ। तो यहाँ पे देखते हैं कुछ जो कुछ प्रोडक्टिविटी हैक्स हैं, प्रोडक्टिविटी मास्टर। ये पिछले वीडियो में जो कि इंपॉर्टेंट वीडियो है, पहले आपको उसको देखना चाहिए। मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई थी, किस प्रॉब्लम्स की आपकी, ठीक है, कि क्यों आप टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, क्यों आप प्रोडक्टिव नहीं है, क्या उसके कारण है, क्या रीजंस है। और फिर मैंने आपको बताया था प्रॉब्लम्स एंड सोल्यूशंस। तो सोल्यूशंस पे मेन ये जो सेकंड लेक्चर या फिर जो आगे लेक्चर्स आने वाले हैं, आगे वीडियोस आने वाले हैं, वो सोल्यूशंस पे ही बेस्ड रहेंगे। तो first is time management versus self management. Use the right system to manage yourself. अब इसका मतलब क्या है, देखो टाइम को आप मैनेज नहीं कर सकते हो, forget about it. Time manage नहीं हो सकता, आपके पास कोई टाइम मशीन नहीं है जो आप पीछे जाके उसको टाइम को मैनेज कर सकते हो, आगे जो टाइम आने वाला है उसको रोक सकते हो अपने लिए, या फिर टाइम को मैनेज नहीं किया सकता ना, वो तो अपनी स्पीड पे जिस स्पीड पे चल रहा है उसी स्पीड पे चलेगा। आप मैनेज कर सकते हो किसको, सेल्फ को, खुद को मैनेज कर सकते हो। तो इस वजह से फोकस करना है आपको सेल्फ मैनेजमेंट पे। अब इस सेल्फ मैनेजमेंट पे आप कैसे फोकस कर सकते हो, आप यहाँ पे प्लान आउट कर सकते हो चीज़ों को, खुद के लिए प्रिंसिपल्स डेवलप कर सकते हो। प्रिंसिपल्स इन दी सेंस कि अगर मुझे पता है कि खाना खाने के बाद मुझे नींद आती है तो मैं जीएस जैसा सब्जेक्ट नहीं उठाऊंगा, because मुझे पता है खाना खाने के बाद नींद आती है। मुझे पता है कि अगर मैं थोड़ा सा सो लेता हूँ, पावर नैप ले लेता हूँ थोड़ी देर का, तो वो मुझे काफ़ी Productive बना देता है। तो वो प्रिंसिपल्स हुए। प्लान क्या है वो मैंने आपको पिछले वीडियो में डिस्कस किया था आपके साथ कि आपको जो भी माइंड में सारी चीज़ें आ रही हैं आपको वो सारी सब कुछ लिख लेना। वो तो हो गया एक चीज़ कि आपके माइंड में बहुत सारे रैंडम थॉट्स आ रहे हैं, तो आप जब लिख लेते हो तो आपके लिए ईजी हो जाता है कि हाँ ये मेरे पास टास्क है। और बाकी प्लानिंग ये भी हो सकती है कि आप मॉर्निंग में उठते हो तो आपको पूरे दिन का भी प्लान आपने कर लिया, लेकिन बहुत रिजिड प्लान भी नहीं होना चाहिए कि आप खुद ही उसमें उलझे जा रहे हो और ज़रा सा आपने आधा घंटे का इधर उधर हुआ तो पूरा प्लान गड़बड़ा गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा फ्लूइड होना चाहिए आपका प्लान, राइट। तो यहाँ पे उम्मीद करते हैं पॉइंट आप समझ गए होंगे कि टाइम मैनेजमेंट और सेल्फ मैनेजमेंट में अंतर होता है। और सेल्फ मैनेजमेंट आपको करना है कि आप खुद को कैसे मैनेज कर रहे हो, राइट सिस्टम्स बना के, ठीक है, right systems, right plan, right principles, इन सबको डेवलप करना है so that you can be more productive than present. Second thing is take proper sleep. बहुत सारे लोगों के साथ इशू है कि भाई लेट नाइट स्लीप की रात को दो बजे तक ही पढ़ के पढ़ाई होती है, फिर सुबह जल्दी उठ के ही पढ़ाई होती है। आप खुद को देखो कि आपके लिए बेटर क्या काम करता है। और ये आपको इस दुनिया में आए हुए बीस से ज़्यादा साल हो चुके हैं, तो I think आपने ये अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया होगा, आपको पता होगा कि आप मॉर्निंग पर्सन है या फिर लेट नाइट पर्सन है, उसी हिसाब से। जैसे फॉर एग्जांपल मैं पर्सनली बताऊँ तो मैं मॉर्निंग पर्सन हूँ, तो मुझे अगर मैं कोई कितना भी मुझसे पुश करवा ले रात में होता ही नहीं है, चाहे कितना भी करवा ले, लेकिन मॉर्निंग में आराम से बहुत सारी चीज़ें कम समय में भी हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं पाँच बजे उठ गया तो पाँच से छः फॉर एग्जांपल एक घंटा मैं ये ले लेता हूँ और वही एक घंटा मैं ले लेता हूँ रात को दस से ग्यारह, तो ये it is it will be way productive than this. तो मेरे लिए मॉर्निंग चीज़ बेटर है, लेकिन वो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये पॉइंट ये आपको बता रहा है टेक प्रॉपर स्लीप, चाहे आप सुबह उठो जल्दी या फिर जैसा भी आपको करना है, लेकिन स्लीप प्रॉपर होनी चाहिए। प्रॉपर स्लीप का मतलब तो एडिक्वेट तो होता ही है कि भाई जो भी आपका सही नंबर बताते हैं कि सात से साढ़े सात घंटे आपको प्रॉपर नींद लेनी चाहिए। और प्रॉपर का मतलब ये भी, ये तो हो गया एडिक्वेट नंबर, और प्रॉपर का मतलब ये भी हो गया कि आप जब सुबह उठ रहे हैं तो बड़ा ही रिफ्रेश्ड फील कर, कर रहे हैं, because जो स्लीप है that is एक तरह से आपकी जो बैटरी है वो रिचार्ज हो रही है, जो डाउन हो गई है पूरे दिन काम किए हुए, अब वो आपकी रिचार्ज हो रही है। और रिचार्ज पूरी तरह से तभी आप मान सकते हो जब आप रिफ्रेश फील होके उठते हो तो। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्टली नेगलेक्ट होता है, लेकिन आप पूरे दिन कैसे परफॉर्म करते हो ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि आपने प्रॉपर स्लीप ली थी या फिर नहीं ली थी। Because आपके काफ़ी सारे जो मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, ये सारी चीज़ें जो है कहीं ना कहीं इंसोम्निया या फिर नॉट टेकिंग प्रॉपर स्लीप से ही जनरेट होती हैं, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। The third thing is the best drink to boost your productivity. अब इसमें मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, this is option number A, this is option number B, this is option number C. इसमें आपको चूज़ करना है कि इसमें से कौन सा बेस्ट ड्रिंक है। बताइए, ये क्वेश्चन आपके सी डी एस और सी ए पी एफ एग्जाम में तो नहीं आएगा, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ, बताइए इसमें से कौन सा बेस्ट ड्रिंक है। कमेंट में देखते हैं, कमेंट में आप लिखिए, सभी लोगों से मेरा आग्रह है कि कमेंट में आप लिखिए कि इसमें से कौन सा बेस्ट ड्रिंक है, रेड बुल है, मॉन्स्टर है या फिर स्टिंग है। हम्म? आंसर यहाँ पे option number D, none of none of these, ठीक है। आंसर इसका है वाटर, ठीक है। ये सबसे बेस्ट आपका प्रोडक्टिविटी ड्रिंक है टू बूस्ट योर प्रोडक्टिविटी. कैसे? ऐसे कि अभी इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद मान लीजिए अभी आपने पिछले पंद्रह बीस आधे घंटे एक घंटे से पानी नहीं पिया, आप वीडियो ख़त्म होने के बाद एक गिलास पानी पीजिए और उसके बाद पाँच से दस मिनट के बाद अपनी प्रोडक्टिविटी को देखिए। ये खासकर आप इवनिंग में ऑब्जर्व करिएगा, जब आप एकदम बर्नआउट फील करते हो कि पूरे दिन काम किए हुए और इवनिंग में एकदम मन नहीं होता है, आप कुछ नहीं, जब भी आप स्ट्रेस आउट फील करो तो दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो फेक ब्रेक्स मत लो, जो फेक ब्रेक्स के रिगार्डिंग पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, इंस्टाग्राम चलाना, ये सब ब्रेक तो होते हैं लेकिन फेक ब्रेक्स होते हैं। आपकी प्रोडक्टिविटी को ब्रेक वो होता है जो आपकी प्रोडक्टिविटी को बूस्ट करे, एक नए लेवल पे लेके जाए। लेकिन जो इंस्टाग्राम या फिर ये सारी चीज़ें फेक ब्रेक्स होते हैं वो प्रोडक्टिविटी को और घटाते हैं। तो आप वॉक पे पहली चीज़, and second thing is drink water. या तो आप बहुत लोग भूल जाते हैं because इतना सारे काम होते हैं, नोटिफिकेशन, इंस्टाग्राम चेक करना नहीं बोलते, लेकिन पानी पीना भूल जाते हैं और नेचुरल है। तो इसलिए आप कुछ ऐसा बॉटल रख सकते हैं अपने पास, कुछ भी जो आपके एकदम हैंडी हो, आपके पास हो, तो उससे क्या है कि आप भूलोगे नहीं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्रॉपर समय में प्रॉपर अमाउंट ऑफ पानी लेते रहेंगे। तो या ये चीज़ें होती हैं कि ये, ये कैसे प्रोडक्टिविटी बढ़ा देगी, बिल्कुल बढ़ाती है, वो आपको पता नहीं चलता, लेकिन काफ़ी लोग ये फील कर सकते हैं कि जब वाटर या फिर पानी ग्रहण करते हो आपका, ठीक है, एडिक्वेट अमाउंट, तो आपको काफ़ी रिफ्रेश्ड एनर्जाइज्ड फील होता है। इन सब में तो कैफीन होता है, ये एकदम से तो ऐसे करेंगे लेकिन इतना एकदम से ऐसे भी कर देंगे, जितना जल्दी स्पाइक करेंगे उतना जल्दी नीचे भी उसको ले आएंगे, नहीं तो फिर आप इनको जल्दी जल्दी थोड़ी ना कंज्यूम करोगे, ठीक है, तो सेल कैसे होगी इनकी। तो इसीलिए ये सबसे आपका बेस्ट ड्रिंक है, एनर्जी ड्रिंक। आगे बढ़ते हैं, and the last thing is master your mood. In the right mood you can be unstoppable, in the wrong mood you, you will get stuck. इसके रिगार्डिंग पिछले वीडियो में हमने डिस्कस भी किया था कि आपका मूड कैसा है, ये बहुत डिपेंड करेगा कि आप कितना Productive हो। ये आप डेफिनेटली खुद फील भी कर सकते हो कि आपने कोई बैड न्यूज़ सुनी, उसके बाद आपको कुछ करने का मन नहीं होता है कि अरे यार छोड़ो सब कुछ तो हमारे साथ बुरा ही हो रहा है, इससे अच्छा सभी कुछ छोड़ दो। लेकिन जब आपके साथ कुछ अच्छा होता है, कुछ आप गुड न्यूज़ सुनते हो, तो सारी चीज़ें आप अनस्टॉपेबल की तरह होते हो और आप कुछ भी कर सकते हो। हम परफेक्ट तो नहीं हो सकते हैं कि नहीं इस एंड में या तो इस एंड में, कि नहीं ये तो भाई गुड मूड वाली हम हमेशा इसी में रह सकते हैं, कोई बटन है नहीं, बट हमें कोशिश करना है कि इस साइड ऑफ बार में ही रहना है, जितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ टाइम हम कोशिश कर सकते हैं। और ये जो मूड है, देखो एक आपके जो माइंड है वो एक मसल की तरह है, राइट। तो ऐसा नहीं है कि आप पहले दिन से ही बस नहीं हम तो पॉजिटिव हाई पावर पोज मारे और हम तो पॉजिटिव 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 ही रहेंगे, ऐसा नहीं है। आप धीरे धीरे वो आदत डालते हो और धीरे धीरे आपका जो मसल है, माइंड मसल है, वो और स्ट्रांग और स्ट्रांग और स्ट्रांग होता है फर्दर, और उससे ही आपकी जो है पॉजिटिव थिंकिंग या फिर राइट मूड बनता है। अब ये कैसे बन सकता है? आपका बॉडी भी इन्फ्लुएंस करता है आपके माइंड को। And remember, where attention goes energy flows, ठीक है। आपकी जहाँ अटेंशन रहेगी, फॉर एग्जांपल मैं पाँच मिनट, एक तो मेरे लाइफ में कुछ अच्छा चल रहा होगा, ठीक है, कुछ अच्छा चल रहा होगा, कुछ अच्छी चीज़ें हुई होंगी, और कुछ ब-, बुरा चल रहा होगा, बुरी चीज़ हुई होंगी। तो एक तो पास मेरा ऑप्शन है, या तो मैं अच्छा सोचूं और ये तो मैं बुरा सोचूं बुरे के बारे में। आप दोनों करके देखिए, ठीक है। जब आप अच्छा सोच रहे हैं कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, मैं सुन सकता हूँ, ये भी अपने आप में काफ़ी, मैं कल के बी सी का एक एपिसोड देख रहा था, तो उसमें आ, मतलब एक उनका प्रोग्राम होता है के बी सी वालों को कि लेके आते हैं कुछ लोग जो ब-, समाज के लिए काम कर रहे हैं, तो उन लोगों को लेके आते हैं, दो लोगों को ऐसे जो, अ, स-, जो मूक बहिर ब-, बच्चे होते हैं, मूक बधिर बच्चे होते हैं, तो उनके लिए काम कर रहे हैं जो सुन बोल नहीं सकते हैं। तो वो भी तो एक अब फुल करी कितने सारे, कितने सारे मतलब I think India में सेवेंटी लाख प्लस ऐसे, अ, लोग हैं जो सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते। तो ये भी तो अपने आप में ग्रैटिट्यूड है। आप पढ़ सकते हैं, ये भी अपने आप में तो ग्रैटिट्यूड है। नहीं तो देखिए आपकी एज, आपकी काफ़ी कम एज, दस से पंद्रह साल के बच्चे कबाड़ बिनते हैं, ठीक है, ये आपको भी पता है, ये इसमें कोई छिपी हुई बात नहीं है। तो ये सब भी एक ग्रैटिट्यूड ही तो है। ग्रैटिट्यूड अगर आप इन सारी चीज़ों को आपके पास ये अच्छी चीज़ हो रही है लाइफ में, फिर आपके पास हैं ये चीज़ें। और एक बैड भी आप बोल सकते हो कि मेरे पास कार नहीं है, बगल वाले के पास कार है, मेरे पास वो नहीं है, ठीक है, जो मेरे दोस्त के पास है। तो ये सारी चीज़ों पे क्या है कि आप कंपैरिजन कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है और कहाँ पे आपका अटेंशन फ्लो हो रहा है वहीं पे आपकी एनर्जी फ्लो होगी और वैसी ही एनर्जी फ्लो होगी। और आपका बॉडी माइंड को कई डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इम्पैक्ट करता है। अगर आप इन हाई पावर पोज को मैंने पिछले में बताया था, इन ये प्रूवन चीज़ है, स्टैनफोर्ड की एक प्रोफेसर उन्होंने इस चीज़ को एक्सपेरिमेंट किया था और देखा था कि इसमें जो टेस्टोस्टेरोन लेवल होता है और वो बढ़ता है और जो कॉर्टिसे कॉर्टिसोल लेवल होता है, cortisol is a stress hormone, वो वो इसमें बढ़ता है। लो पावर पोज आप अगर आप करते हो तो उसमें कॉर्टिसोल लेवल बढ़ता है, इसमें कॉर्टिसोल लेवल घटता है हाई पावर पोज में। तो हाई पावर पोज ये आप देख सकते हो, Superman V pose, hands on hips और ये आपके लो पावर पोज। तो ये भी डेफिनेटली इंपैक्ट कर सकते हैं। आप दो मिनट के लिए, एक मिनट के लिए जितना आप चाहें हाई पावर पोज मारिए और आपको डेफिनेटली इसमें कुछ इम्पैक्ट डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो किस तरह से आप अपने बॉडी को, because ये आप ऑब्जर्व कर सकते हो जब आप स्ट्रेस में होते हो, जब आप डरे हुए होते हो तो आपको बॉडी का पोजीशन कुछ ऐसा होता है कि नहीं, फॉर एग्जांपल आप इंटरव्यू, आप बस अगला आपका ही है, ठीक है। जब मैं जैसे जब मैं यूपीएससी का इंटरव्यू देने गया था तो मेरा भी कुछ पोजीशन <laughs> ऐसा ही था, ठीक है, तब तो मुझे पता नहीं था, तो ऐसे एकदम कि बस मेरा ही नंबर आने वाला, मेरा ही नंबर आने वाला, तो एकदम तो ऐसा ही पोजीशन रहता है। एक्चुअली होता है क्या, जब यहाँ पे आप जाते हो तो कमरा होता है, ठीक है, यूपीएससी जहाँ पे भी मतलब आपका इंटरव्यू होता है तो यहाँ पे पूरा पैनल होता है और यहाँ पे एक चेयर डली रहती है, तो आपको वहाँ पे बैठ के वेट करना होता है अगला जब तक बाहर ना निकले तब तक, ठीक है। और यहाँ पे जब आप निकलेंगे तब उसका खुद को तो कोई ऑब्जर्व कर नहीं पाता उतना, लेकिन जब आप निकलिएगा तो आपका डर खत्म हो जाता है तब। तो जहाँ पे जो ये बैठा रहता है बंदा उसको देखिएगा जरा, वो किस पोज में बैठा रहता है, वो लो पावर पोज ही होता है, ठीक है। तो आपको हाई पावर पोज में जनरली रखना इसका काफ़ी इंपैक्ट होता है, because low power pose से रिजेंबल्स या फियर, एंग्जाइटी, ये सारी चीज़ें, ये मतलब दोनों चीज़ें हैं, यानी कि जब आप एंग्जाइटी में फियर में होते हो तो भी ये पोज स्टक करते हो, और अगर आप ये पोज में रहते हो तो भी आपको जो स्ट्रेस वगैरह ये रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ें वाइसे वर्सा हैं। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर शॉर्ट था और ये शॉर्ट लेक्चर्स की सीरीज़ रहने वाली, ताकि मैं भी अब प्रोक्रास्टिनेट ना करूँ और जल्दी जल्दी हमारा ये सारी जो सीरीज़ है वो कंप्लीट हो जाए। अगर आपको इससे हेल्प मिली है तो आपको इसमें से सबसे बेस्ट पॉइंट कौन सा लगा वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, because फर्जी की बातें तो बहुत अवेलेबल होती हैं, लेकिन जो काम की बातें होती हैं, जो एक्चुअल में इम्पैक्ट करती हैं लाइफ में, वो बहुत कम है। तो उसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आया हो। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद।